इतना ज़्यादा कंपटीशन है और इतनी ज़्यादा महंगाई के टाइम पर ये सब चीज़ें महिंद्रा आपको, और सेफ्टी की बात कर रहे हैं दोस्तों, फाइव स्टार हर टाइम रेटिंग, सिक्स एयरबैग भी दे दिए। और भाई बेस वेरिएंट में महिंद्रा क्या क्या दोगी यार। यहाँ पे देखिए एसी वेंट मिल रहे हैं और एक टाइप सी पोर्ट भी मिल रहा है और इसके साथ साथ नीचे एक बारह वोल्ट की चार्जिंग सॉकेट भी मिल रही है। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Indian AutoZone में। मैं गौरव शर्मा, गाड़ी खड़ी दोस्तों आपके सामने Mahindra XUV 3xo का MX1 variant है दोस्तों, गाड़ी का बेस वेरिएंट है। तो भाई आज इस गाड़ी के बारे में डिटेल में बात करने वाले हैं, यानी कि अपने सेगमेंट में यानी बेस वेरिएंट की बात करूँ ना, वो इस टाइम दोस्तों महिंद्रा से बनाना सीखो। इस पर्टिकुलर गाड़ी की मैं बात कर रहा हूँ। ऐसे ऐसे फीचर्स दोस्तों महिंद्रा ने बेस वेरिएंट में या महिंद्रा ने अपनी XUV 3xo में दे रखे हैं कि कोई जवाब ही नहीं। उसके बारे में आपको डिटेल में बताता रहूँगा क्या क्या जो फीचर्स हैं वो इस गाड़ी के साथ आते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल दोस्तों आप इसकी की देख लीजिए, कुछ तरह की आपको जो है की इस गाड़ी की देखने के लिए मिलने वाली है। फिलिप की है, इसमें आपको जो है सेंटर लॉकिंग वगैरह देखने के लिए नहीं मिलती है, नॉर्मल डेड की देखने के लिए मिलेगी। और लुक्स देखिए गाइज, प्राइस पॉइंट की बात करूँ MX1 के यानी बेस वेरिएंट के पेट्रोल में 1.2 लीटर एम स्टेलियन इसमें पेट्रोल इंजन आता है जो कि नेचुरली एस्पिरेटेड है। अगर इसका आप अपर वेरिएंट्स की तरफ जाते हो, अगर डीजल की तरफ जाते हो तो वहाँ पर आपको जो है 1.5 लीटर मिल जाता है। तो ये 1.2 लीटर पेट्रोल इंजन के साथ है। एक्स शोरूम प्राइस की बात करूँ सात लाख उनचास हज़ार रुपये इस गाड़ी का एक्स शोरूम है, यानी दोस्तों साढ़े सात लाख रुपये एक्स शोरूम के साथ गाड़ी आपके सामने है। और फीचर्स की बात करूँ दोस्तों, जो दस दस लाख रुपए में गाड़ी वो नहीं दे पाती, वो दोस्तों साढ़े सात लाख एक्स शोरूम के साथ महिंद्रा ने अपनी XUV 3xo के बेस वेरिएंट में दे रखे हैं। ऑन रोड प्राइस की बात करूं तो साढ़े आठ यानी आठ लाख बावन हज़ार समथिंग आपको है दिल्ली एनसीआर में पड़ने वाली है। अगर आप दोस्तों अपने स्टेट का ऑन रोड प्राइस जानना चाहते हो तो मुझे भेजा कमेंट कर देना। दस से पंद्रह मिनट के अंदर आपके Mahindra XUV 3xo के ऑन रोड प्राइस आपके स्टेट वाइज आपको मिल जाएंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल बात करते हैं हेडलाइट सेटअप से। हेडलाइट सेटअप की बात करूँ, यहाँ से देख सकते हैं कुछ टाइप के आपको जो है सिंगल बैरल नॉर्मल आपको जो है हेडलाइट मिल जाती है। ये आपकी कुछ टाइप की DRLs मिल जाती हैं। यहाँ पर आपको जो है फॉग लाइट के लिए स्पेस है, आप लगवा सकते हो। और ग्रिल देखोगे तो प्रॉपर आपको जो है ग्लॉसी ब्लैक मिल जाती है। और ये जो क्रोम के पार्ट्स हैं ना, इनसे भी और ही ज़्यादा जो लुक है गाड़ी की इनहेंस होती है ये टोइंग के लिए। और ये रेडिएटर ग्रिल देख सकते हैं आपको मैट ब्लैक में मिल जाती है। ठीक है, तो ये कुछ चीज़ें फ्रंट में दी गई हैं। साइड प्रोफाइल से बात करूँ उस गाड़ी की तो यहाँ से देख सकते हैं छब्बीस सौ एम एम इस गाड़ी का व्हील बेस है, तो छब्बीस सौ एम एम व्हील बेस मिल जाता है। और दो सौ एक एम एम इस गाड़ी का ग्राउंड क्लियरेंस आपको देखने मिल जाता है। बेस वेरिएंट है, उसके चलते आपको स्टील रिम मिलती हैं। और टायर की बात करूँ तो प्रोफाइल देख सकते हैं दो सौ पाँच पैंसठ आर सोलह, यानी कि सोलह इंच के आपको स्टील रिम इस कुछ टाइप की मिल जाती हैं। सी एट ब्रांड के आपको टायर मिलेंगे। फ्रंट में डिस्क ब्रेक है और रियर में भी आपको जो है सेफ्टी वाइज डिस्क ब्रेक मिल जाती है। तो आगे चल के दोस्तों और ज़्यादा मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। सेफ्टी वाइज ऐसे ऐसे फीचर्स इस गाड़ी में महिंद्रा ने पैक करके दिए हैं इस प्राइस पॉइंट में, यानी साढ़े सात लाख रुपए में इस टाइम कंपटीशन की बात करूँ तो और जो अदर ब्रांड्स हैं वो कुछ भी गाड़ियों में नहीं दे रहे हैं जो ये गाड़ी अपने साथ लेकर आती है। ओ की बात करूँ, बेस वेरिएंट है, ऐसा नहीं है कि मैट ब्लैक में दे दिया ओ यहाँ देखोगे तो ग्लॉसी ब्लैक में आपको ओ मिल जाता है और साथ ही साथ यहाँ की जगह यहाँ पर आपको जो टर्न इंडिकेटर है वो प्लेस मिल जाता है, ठीक है। बेस वेरिएंट में जो ए पिलर है वो आपको जो है ग्लॉसी ब्लैक में देखने के लिए मिलेगा। डोर हैंडल आपको बॉडी कलर मिल रहे हैं, ऐसा नहीं है कि आप मैट ब्लैक में दे दिए, ठीक है। डोर हैंडल भी आपको बॉडी कलर में देखने मिलेंगे। ये इस गाड़ी की रियर से लुक है जो कि आप यहाँ से देख सकते हैं। यहाँ पे देखोगे तो कुछ टाइप का आपको जो है रियर व्यू रियर मिरर मिल जाता है। इसमें आपको डिफॉगर वाइपर वगैरह नहीं मिलेंगे, पर हाई माउंटेड स्टॉप मिल जाता, लाइट मिल जाती है और नॉर्मल आपको एंटीना मिल जाता है, ठीक है। और इस पर्टिकुलर वेरिएंट में आपको जो दोस्तों जो टेल लाइट है वो कनेक्टेड नहीं मिलती है। इससे अपर वेरिएंट की तरफ जाते हो वहाँ जरूर आपको जो टेल लाइट है वो कनेक्टेड देखने को मिल जाएगी। और जो ये आपकी जो टेल लाइट है वो देख सकते हैं एलईडी बेस्ड है, और जो इंडिकेटर है वो आपको हेलोजन बल्ब भी देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पर एक दो रिफ्लेक्टर्स दिए गए हैं और साथ साथ एक दो दो आपको रिवर्स पार्किंग सेंसर देखने मिल जाते हैं, ठीक है। बीच में महिंद्रा का twin speak logo, X U V three XO की बैजिंग यहाँ मिल जाती है। और जैसे ही हम इसका बूट ओपन करते हैं तो स्क्रीन पर आपको नंबर्स होते हुए दिखेंगे। कुछ इतना आपको बूट स्पेस गाड़ी ऑफर कर देती है। और जैसे ही हम इसे ऊपर करते हैं तो यहाँ रखी है आपकी वही स्पेयर व्हील, जो कि प्रोफाइल की बात करूँ आपको सेम एज it is मिल जाती है, यानी कि 16 इंची, ठीक है। तो 16 इंच की आपको जो टायर है यानी स्पेयर व्हील है वो मिल जाता है, सीएट ब्रांड का ही है, ठीक है। और यहाँ भी देख सकते हैं आपको टोइंग लगा, यानी छोटा मोटा जो लगेज है वो ईजिली कैरी कर सकते हो। और यहाँ से भी इसे, ठीक है, तो यूज़ में आप इजीली ले सकते हो। मैक्सिमम फाइव के जी जो है वेट ये ले सकता है। और यहाँ पर आप एक जो है अपनी पार्सल ट्रे भी लगा सकते हो। अंदर चलेंगे दोस्तों, अंदर है जो फीचर है मेन। चलिए करते हैं इसे बंद। बात कर रहे हैं दोस्तों आज हम बेस वेरिएंट की, तो फीचर आपको बहुत ही ज़्यादा लाजवाब मिलने वाले हैं। जैसे ही हम जो है ड्राइवर साइड डोर ओपन करते हैं तो यहाँ से देखिए डुअल टोन में आपको इंटीरियर गाड़ी ऑफर कर रही है बेस वेरिएंट से ही, जो कि वाकई ही काबिल तारीफ़ है। डोर हैंडल की बात करते हैं ड्राइवर साइड डोर पैनल से, तो यहाँ देखोगे ये आपका जो है यानी लॉक अनलॉक के लिए डोर हैंडल है, जो कि मैट ब्लैक में देखने को मिलेगा। चारों पावर विंडोज़ के आपको ऑप्शन मिल रहे हैं। और दोस्तों जो ड्राइवर साइड है वो आपको जो है ऑटो अप डाउन मिल रहा है, यानी एक बार आपको प्रेस करना है, अप एंड डाउन ऑटोमेटिकली जो है होता रहेगा। तो बेस वेरिएंटों में ये सब चीज़ें बहुत ही रेयरली जो है देखने के लिए मिलती हैं। यहाँ से आप जो अपने ओ आर वी एम को इलेक्ट्रिकली एडजस्ट कर सकते हो। हाँ जी गाइस, बेस वेरिएंट में आपको जो इलेक्ट्रिकली एडजस्टमेंट मिल रही है ओ आर वी एम में, ये वाकई काबिल तारीफ है। और यहाँ देखोगे तो डोर पे भी आपको रिफ्लेक्टर्स मिल जाते हैं, जो कि काफ़ी यूजफुल है। जब नाइट के टाइम अपना आप, अपने आप अपने डोर को जब ओपन करते हैं तो ये काफ़ी यूजफुल जो है रहता है। सीट्स की बात करूँ दोस्तों, फैब्रिक अपॉल्स्ट्री में सीट्स मिलेगी, इन्हें आप जो आगे पीछे कर सकते हो, हाइट हाइट एडजस्टमेंट नहीं मिलेगी। यहाँ देखोगे दोस्तों, यहाँ पर आपका आइडल स्टार्ट स्टॉप के लिए, ट्रैक्शन के लिए और हेडलाइट लेवलिंग के लिए जो है यहाँ पर जो है ये बटन्स वगैरह दिए गए हैं। यहाँ पे देखोगे तो ये आपके कुछ टाइप के एसी वेंट्स है जिस पर ग्लॉसी ब्लैक फिनिश दी गई है। चलिए अंदर बैठते हैं गाड़ी के और आपको डिटेल में बताता हूँ कि बेस वेरिएंट में क्या क्या जो चीज़ें हैं। तो सबसे पहले स्टीयरिंग व्हील हम करते हैं सीधा, यहाँ से देखते हैं दोस्तों। सबसे पहले स्टीयरिंग व्हील देख सकते हैं, राउंड शेप में आपको स्टीयरिंग व्हील मिल जाता है। बटन्स वगैरह यानी ऑप्शंस वगैरह वो आपको नहीं मिलेंगे।
सिक्स एयरबैग आपको दोस्तों बेस वेरिएंट से ही स्टैंडर्ड मिल रहे हैं। हाँ जी दोस्तों, सिक्स एयरबैग मिलते हैं। एयरबैग के साथ साथ ABS, EBD, traction control, hill, सारे जितने भी सेफ्टी फीचर्स हैं वो आपको सारे सेफ्टी फीचर्स इस पर्टिकुलर बेस वेरिएंट से ही देखने को मिल रहे हैं। मीटर कंसोल की बात करूँ, यहाँ से देख सकते हैं लेफ्ट में टेकोमीटर है, बीच में एक मल्टी इन्फॉर्मेशन डिस्प्ले, राइट में आपका जो है स्पीडोमीटर है। जीरो टू टू ट्वेंटी तक की जो है टॉप स्पीड टॉप स्पीड दी गई है। और ये जो मल्टी इन्फॉर्मेशन डिस्प्ले है ये आपको जो है सारी इन्फॉर्मेशन एक्यूरेट देने वाली है। लाइक आपकी फ्यूल इंडिकेटर हो गया, आपका battery information, seat belt reminder, fuel के लिए, गेट के लिए, जितने भी सारी इन्फॉर्मेशन है जो कि यूज़फुल हैं, जो रिक्वायरमेंट में रहती हैं, वो सारी आपको यहाँ पर दी गई हैं। ठीक है। और ये आपके जो है वाइपर्स के कंट्रोल हैं, यहाँ पर आपके जो है लाइट्स के कंट्रोल दिए हैं। और सेंटर कंसोल की बात करूँ दोस्तों, अगर इस चीज़ को अगर यहाँ पर एक टच स्क्रीन लग जाए तो इसे दोस्तों कोई कह ही नहीं सकता ये गाड़ी बेस वेरिएंट है। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हो सारा आपको ग्लॉसी ब्लैक में देखने मिल रहा है। अगर इससे अपर वेरिएंट की तरफ जाते हो तो वहाँ पर आपको जो है जरूर टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम वगैरह मिल जाते हैं, पर ये बेस वेरिएंट आपको ऐसा कुछ नहीं मिलेगा। यहाँ देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपको जो है हैजार्ड के लिए बटन्स मिल जाती है। यहाँ से आप जो है अपने एसी को कंट्रोल कर सकते हो। और एसी के जो डायल्स वगैरह हैं वो कुछ इस तरीके से दिए गए हैं दोस्तों कि लगता ही नहीं है कि मैनुअली एसी है, ऐसा लगेगा आपको जैसे क्लाइमेट कंट्रोल है। जैसे कि आप इसको जो है अप एंड डाउन करते हो, यहाँ से टेम्परेचर को जो है कम और ज़्यादा कर सकते हो, जो कि ये जो लाइट है उसके थ्रू जो है आपको इंडिकेट करने वाला है। तो ये काफ़ी जो है बेहतरीन लगता है। और दोस्तों बेस वेरिएंट से ही आपको जो है दोस्तों एक टाइप सी पोर्ट देखने के लिए मिल रहा है। हाँ जी, आजकल जो गाड़ियाँ हैं उसमें टॉप वेरिएंटों में भी और मिड वेरिएंटों में भी टाइप सी पोर्ट सेंटर में नहीं देखने को मिलते। महिंद्रा ने अपनी XUV 3XO के बेस वेरिएंट में यानी mx1 में भी जो टाइप सी पोर्ट है वो देखने के लिए दिया हुआ है। और वायरलेस चार्जिंग का भी सपोर्ट है, पर इसमें है नहीं, पर इसलिए जगह भी बना रखी है। और जो यहाँ पर देख सकते हैं ट्विन स्पीक लोगो भी बना हुआ है। तो कुछ ऐसी चीज़ें यहाँ दी गई हैं। ये है आपका दोस्तों सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन का गियर नॉब। और बेस वेरिएंट की दोस्तों लुक की हम बात कर ही रहे हैं तो यहाँ पर देखिए ये जो ग्लॉसी ब्लैक का जो ट्रीटमेंट है उसके ऊपर जो डॉट डॉट है ना, उससे और भी ज़्यादा लुक काफ़ी इन्हेंस हो जाती है इस गाड़ी की। और यहाँ पे देखोगे तो काफ़ी जो मटेरियल है काफ़ी बेहतरीन जो है यूज़ किया गया है। कोई कह देगा दोस्तों साढ़े सात लाख रुपए एक्स शोरूम के साथ ये आज के टाइम पर इतना ज़्यादा कंपटीशन है और इतनी ज़्यादा महंगाई के टाइम पर ये सब चीज़ें महिंद्रा आपको। और सेफ्टी की बात कर रहे हैं दोस्तों, बिल्ड क्वालिटी देख सकते हैं, फाइव स्टार हर टाइम रेटिंग जो है लेकर आती है महिंद्रा की गाड़ियाँ। और सिक्स एयरबैग भी दे दिए। और भाई मटेरियल तो आपको पता ही है महिंद्रा कैसा यूज़ करती है। तो यहाँ पर देखोगे तो ग्लव ग्लव बॉक्स आपको कुछ ऐसा मिल जाता है और जिसमें स्पेस की तो कोई कमी है ही नहीं, यानी डीपली स्पेस है, आप अपने कुछ भी इस गाड़ी के डॉक्यूमेंट्स वगैरह ईजिली कैरी करके चल सकते हो। यहाँ पर आपका जो है मैनुअली IRVM दिया गया है डे नाइट के लिए, ठीक है, इसे एडजस्ट भी कर सकते हो। ऊपर देखोगे तो सनवाइजर में यहाँ पे वेंटी मिरर नहीं है, ना ही टिकट होल्डर है, इस साइड भी आपको कुछ नहीं मिलेगा। चलिए इन सब चीज़ों से तो हम जो है कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हैं, पर सेफ्टी फर्स्ट है और सेफ्टी टॉप नॉच जो है दी हुई है। यहाँ पर कुछ ऐसी चीज़ें हैं, यहाँ पे देख सकते हैं ग्रैब हैंडल भी यहाँ पर दिए गए हैं। और एयर बैग एयर बैग के जो निशान हैं यानी जो बैजिंग्स हैं एयरबैग की आपको हर जगह देखने के मिलेंगी, क्योंकि दोस्तों गाड़ी सिक्स एयरबैग स्टैंडर्ड अपने साथ लेकर आती है बेस वेरिएंट से ही, ठीक है। तो ये सब चीज़ें यहाँ पर दी गई। चलिए दोस्तों सेकंड रो में लेके चलता हूँ आपको। गाइस वही बात करते हैं सेकंड रो की, तो सेकंड रो के जो डोर पैनल्स हैं वो ओपन हो चुके हैं। सेम एज it is आपको फ्रंट में थे वही आपको सेकंड में मिलेंगे, और जो लुक है ना वो आपके सामने, जो कि आप यहाँ से देख सकते हो। एंड साथ साथ दोस्तों यहाँ पे देखोगे तो ये आपके जो डोर हैंडल है, यहाँ पर आपकी जो है जो अप एंड डाउन के लिए जो है पावर विंडो के लिए बटन्स दिए गए हैं। यहाँ पे कुछ स्पेस है, आप यहाँ से ओपन कर सकते हो। वन लीटर का आपको बोतल होल्डर भी मिल रहा है। तो छब्बीस सौ में इस गाड़ी का व्हील बेस है, उसके अकॉर्डिंग स्पेस की कोई कमी गाड़ी में नहीं है। फैब्रिक अपहोल्स्ट्री में सीट है, एक दो तीन चार, चार हेड रेस्ट हैं, चारों को चार एडजस्टेबल है। अपने कंफर्ट हाइट के अकॉर्डिंग आप ईजी एडजस्ट कर सकते हो। अंदर बैठते हैं और फैब्रिक अपहोल्स्ट्री में सीट काफ़ी कंफर्टेबल जो है मानी जाती है, जो कि हैवी। और दोस्तों मैं आपको बताना भूल गया, बेस वेरिएंट से ही डेडिकेटेड आर्म रेस्ट भी मिल रहा है, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं सॉफ्ट टच मटेरियल के साथ है। और यहाँ पे दोस्तों डीपली स्पेस भी है, यानी कुछ भी अपना सामान वगैरह भी इजीली कैरी कर सकते हो, ठीक है। और भाई बेस वेरिएंट में महिंद्रा क्या क्या दोगी यार। यहाँ पे देखिए एसी वेंट मिल रहे हैं और एक टाइप सी पोर्ट भी मिल रहा है, और इसके साथ साथ नीचे एक बारह वोल्ट की चार्जिंग सॉकेट भी मिल रही है। साढ़े सात लाख रुपए एक्स शोरूम के साथ इतनी चीज़ें मैंने तो एक्सपेक्ट नहीं की थी जितनी <laughs> महिंद्रा ने अपनी थ्री एक्सो के बेस वेरिएंट में दे रखी है। ऊपर एक रीडिंग लाइट है जो कि हेलोजन बल्ब बेस्ड है, हेलोजन हो जा एलईडी, भाई अब तो सारी चीज़ें अप्रिशिएट हैं। यहाँ पे देखोगे तो एक ग्रैब हैंडल दिया गया, यहाँ भी दिया गया है। चलिए ये सब चीज़ें यहाँ दी गई हैं। एक बार आपको जो है इस गाड़ी के इंजन से मिलाता हूँ अब, जो कि मेन है, पावरफुल है, इसके अपने सेगमेंट में कोई टक्कर पे है नहीं। उस इंजन से बात कराते हैं आपकी, क्या जो है लेकर आता अपने साथ। चलिए मैंने बोनट ओपन कर दिया है और इंजन की हम बात कर ही रहे हैं। सबसे पहले भाई हुड देखिए, यानी एक हाथ से उठाने में इतनी ज़्यादा जो है स्ट्रगल करना पड़ रहा है। फर्स्ट ऑफ ऑल ये देखिए दोस्तों, ये है one point two litre petrol engine, three cylinder petrol engine, maximum power और मैक्सिमम टॉर्क के बारे में बात करें तो एक सौ नौ बी एच पी इंजन निकाल देने वाला है। एंड वहीं बात करूँ मैक्सिमम टॉर्क की तो two hundred newton metre off आपको जो है इसमें टॉर्क देखने मिल जाती है। अपने सेगमेंट में सबसे ज़्यादा जो है पावर ये जो इंजन है वो जनरेट करता है। साथ साथ अगर आप इसे डीजल में परचेज करते हो तो वहाँ भी पावर फिगर्स अपने सेगमेंट में सबसे ज़्यादा जो है ये गाड़ी अपने साथ लेकर आई है। और ये है एम स्टेलियन पेट्रोल इंजन जो कि 1.2 लीटर है वगैरह देख सकते हैं, ऊपर देख सकते हैं इंसुलेशन के लिए जो है पैडिंग वगैरह दी हुई है, ठीक है। करते हैं इसे बंद। तो ये थी दोस्तों Mahindra XUV 3xo का एम एक्स वन यानी दोस्तों गाड़ी का बेस वेरिएंट। I hope दोस्तों जो भी चीज़ें जो भी बातें मैंने इस गाड़ी के बारे में आज आपको बताई समझ में आएंगी, पसंद आएंगी। अगर आपका दोस्तों कोई भी डाउट जो है क्लियर नहीं हो पाया इस वीडियो में इस गाड़ी से रिलेटेड, तो आप मुझे बेझिझक कमेंट भी कर सकते हो। कमेंट के थ्रू रिप्लाई मैं आपको जो है सारी क्वेरीज की जो है डाउट मैं क्लियर कर दूंगा। ये दोस्तों आज की वीडियो में मिलते हैं इस तरह किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for Watching. जय हिंद, जय भारत।